इसराइल हमास युद की वज़ा से उत्री इसराइल पर लेबनान के हिजबुला ने इस कदर कहर बर पाया है कि अब इसराइली सेना हिजबुला से सीधे जंग की तैयारी कर रही है हिजबुला बार बार उत्री बॉर्डर पर लगातार बंबारी और मिसाइल रॉकेट हमले कर रहा है जिस से इसराइल का ये इलाका वीराने में तब्दील हो चुका है और तो और जैसे ही IDF इस इलाके में अपना कोई नया ठिकाना बनाती है हिजबुला उस पर भी हमला कर देता है और इनी हमलों को लेकर हिजगुल्ला ने एक बहुत बड़ा दावा किया है हिजगुल्ला का कहना है कि उसने कबजे वाले सफाद के बिरिया इलाके में एक बड़ा रॉकेट हमला किया है हिजबुला ने यहाँ पर रॉकेट का एक पूरा का पूरा जथा ही दाग दिया जिसकी वज़ा से यहाँ पर भीशन आग लग गई वहीं समले को लेकर इस्राइली मीडिया का कहना है कि हिजबुला ने सफाद से लेकर अलजलील में कम से कम 40 रॉकेट फायर किये हैं वहीं दूसरी तरफ हिजबुला का कहना है कि उसने बेरिया बैरेक्स पर ग्रेट टाइप रॉकेट का एक पूरा साल्वो फायर किया है जो इस्राइली सेना की नॉर्दन कमांड की प्रमुक एयर डिफेंस यूनिट की मेजबानी करता है आपको बता दे कि हिजबुला का ये भी कहना है कि उसने ये हमला आईडिय अफ द्वारा दक्षणी लेबनान के अलनबातिया और सुमोर शहर में किये गए हमलों के जवाब में किया था और हिजबुला के जवाबी हमले की वज़ा से सफाद में अचानक से अंधिर अचा गया वहीं शुरुवाती रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हमले में कई लोगों के घायल होने की भी सूचना है जबकि इसराइल का आयरेंड डॉम एर डिफेंस सिस्टम इसका सामना करने में चुनौतियों का सामना कर रहा था हिजबुला का कहना है कि उसके इस हमले की वज़ा से एन जेतिम सेटलमेंट और सफाद में जबर दस्ताग लग गई और बड़ी बात ये है कि इसराइली मीडिया का कहना है कि ये हालिया हफ्तों में हिजबुला का सबसे बड़ा रॉकेट साल वो हमला था और इस हमले के इतर भूमद्य सागर के अलनकौरा नेवल बेस पर भी हिजबुला ने कई आत्मघाती ड्रोन्स फायर किये हैं और इन ड्रोन हमलों की वज़ा से इसराइली सेना को यहां भी भारी नुकसान हुआ है वहीं दूसरी तरफ इसराइली सेना ने भी लेबनान के आयतरोन, हौला, अलखायम और रामिया में भारी तबाही मचाई है इसराइल के लड़ाकू जहाजों ने इन इलाकों में कई एर स्ट्राइक की हैं इसके अलावा आइडियाफ ने अलनकौरा, अलमाल शहाब, अलहबैरिये, कफार किला और हाता के कई हम, और हाता में कई हमले की हैं झाल में नेक का बाइडिया रामिया है